नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आज के हमारे इस वीडियो में। आज हम चर्चा करेंगे NIOS D.EL.ED महत्वपूर्ण प्रश्न श्रृंखला भाग तीन और आप सभी के NIOS के पीडीएफ material की काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट जो कि होती है प्रगति जांच तीन। आज हम इसे डिस्कस करेंगे चेक योर प्रोग्रेस जो आप सभी के पीडीएफ material में दी हुई है। इसके क्वेश्चन आज हम डिस्कस करेंगे, तो आप सब इस पूरे पीडीएफ को हमारे वीडियो के लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं जो कि आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अदरवाइज आप जाके हमारे फेसबुक के पेज फेसबुक पे जाएँ, सर्च करें TEJ TUBE, वहाँ से आप इस पूरे पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और इस पूरे पीडीएफ और वीडियो को ज़रूर शेयर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के हमारे इस टॉपिक को। आज हम डिस्कस करेंगे आप सभी के कोर्स नंबर 501 के एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि है 1.3.2 वुड्स डिस्पैच, और ये पूरी वीडियो हिंदी में है। अधिक जानकारी के लिए आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। आप इस पीडीएफ को जब डाउनलोड करेंगे, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप सभी को रीडायरेक्ट किया जाएगा NIOS के पीडीएफ material में, जो कि NIOS ने आप सभी के लिए दी है। तो आज हम स्टार्ट करते हैं इसके इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर वन, वुड्स डिस्पैच की शिक्षा का क्या उद्देश्य था? उत्तर, इस शिक्षा का उद्देश्य यूरोपीय कला व विज्ञान, दर्शन तथा साहित्य का अंग्रेजी के माध्यम से प्रसारण करना था। भारतीय भाषाओं के उन्नयन को प्रोत्साहित करना भी इस उद्देश्य में सम्मिलित था। लोक नौकरशाही की उत्पत्ति इस शिक्षा का एक महत्वपूर्ण उद्देश्य था। तो जैसे कि आप सब देख पा रहे हैं, ऐसे क्वेश्चन आप सभी से short answer type question, otherwise very short answer type question में पूछे जा सकते हैं। जैसे कि आप सभी को मैं बता दूं, आप सभी के एग्जाम्स में सत्तर नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें पंद्रह मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, जो कि एक क्वेश्चन होगा, चार ऑप्शन होगा, जिसमें से एक सही होगा, आपको लगाना होगा। पंद्रह very short answer type question, यानी इस प्रकार के क्वेश्चन जिसमें आप दो से चार लाइन में आंसर दे सकते हैं। आपको दस शॉर्ट आंसर क्वेश्चन और दो लॉन्ग आंसर क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो ऐसे आपका एग्जामिनेशन का पैटर्न होगा। तो आप सभी को पहले से ही प्रिपेयर्ड होना पड़ेगा इस पैटर्न के लिए। तो आप सब अपनी तैयारी को इसी प्रकार से करें ताकि आप सबको पता रहे कि आपके एग्जाम में क्या कौन से पैटर्न होंगे, कैसे होंगे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे। पहले तीन विश्वविद्यालयों की स्थापना कहाँ और कब हुई थी? पहले तीन विश्वविद्यालयों की स्थापना अठारह सौ सत्तावन में की गई थी। यह विश्वविद्यालय कोलकाता, मुंबई तथा मद्रास में खोले गए थे। देखिए, ये विश्वविद्यालय वुड्स डिस्पैच के ही समय खोले गए थे और ये जितने भी क्वेश्चंस हैं ये सारे के सारे क्वेश्चंस वुड्स डिस्पैच के हैं। तो पहले तीन विश्वविद्यालय की स्थापना अठारह सौ सत्तावन में की गई थी। यह विश्वविद्यालय कोलकाता, मुंबई तथा मद्रास में खोले गए थे। देखिए, इसमें आपसे एग्जाम में ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, पहले तीन विश्व विश्वविद्यालयों की स्थापना कब हुई थी, और ये आपसे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में भी पूछा जा सकता है। तो आपको ये जो है ईस्वी 1857 इसे याद रखना है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे। वुड्स डिस्पैच की दो मुख्य अनुशंसाएं कौन सी थी? देखिए, ये क्वेश्चन है आपके चेक योर प्रोग्रेस का क्वेश्चन, जो कि है वुड्स डिस्पैच की दो मुख्य अनुशंसाएं कौन सी थी। वैसे तो काफ़ी अनुशंसाएं थी वुड्स डिस्पैच की, उसके लिए आप सभी NIOS की पीडीएफ material को पढ़ सकते हैं, जो मैंने ऊपर दिया हुआ है ब्लू लिंक, आप उस पर क्लिक करके पढ़ सकते हैं। तो वुड्स डिस्पैच की दो मुख्य अनुशंसाएं थीं, देश भर में श्रेणीकृत विश्वविद्यालय, प्रारंभिक school, high school, intermediate college तथा विश्वविद्यालयों का नेटवर्क स्थापित करना, दूसरा, विश्वविद्यालयों को वित्तीय सहायता देने के लिए ग्रांट इन एड सहायक सहायक अनुदान प्रणाली। ग्रांट इन एड सहायक अनुदान प्रणाली क्या है, इसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे। वैसे वुड्स डिस्पैच की ये दो अनुशंसाएं थी, आप सब इस पूरे क्वेश्चन को याद कर लेंगे। ऐसे क्वेश्चंस आपसे एग्जाम्स में पूछने के सबसे ज़्यादा चांसेस और सबसे ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे। वर्तमान शिक्षा प्रणाली का कौन सा पक्ष वुड्स डिस्पैच के सर्वाधिक प्रभावित हुआ? कुछ यहाँ पे क्वेश्चन में लग रहा है थोड़ा गलत हो गया है। क्वेश्चन यहाँ पे है, वर्तमान शिक्षा प्रणाली का कौन सा पक्ष वुड्स डिस्पैच से सर्वाधिक प्रभावित हुआ था? तो क्वेश्चन आपका ये है, क्वेश्चन नंबर टू, जो चेक योर प्रोग्रेस का क्वेश्चन नंबर टू है। तो सही उत्तर है वर्तमान शिक्षा प्रणाली के कुछ मुद्दे जैसे शिक्षा का श्रेणीकरण, शिक्षा का माध्यम वुड्स डिस्पैच से सर्वाधिक प्रभावित हुआ। इस शिक्षा प्रणाली के उपरांत भारत में बहुत सारे प्राथमिक, मिडिल तथा हाई स्कूल खोले गए। तो जैसे कि आप सब देख पा रहे हैं, जो क्वेश्चन है आप सभी का, वर्तमान शिक्षा प्रणाली का कौन सा पक्ष वुड्स डिस्पैच से सर्वाधिक प्रभावित हुआ था? तो ये है आपका क्वेश्चन। टाइपिंग में थोड़ा मिस्टेक हो गया है, माफ़ी चाहूँगा उसके लिए। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पे। वुड्स डिस्पैच की कमियां क्या थीं? ऐसे क्वेश्चन आप सभी से पूछे जा सकते हैं एग्जाम्स में, very short answer type question में, और काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो पहली कमी थी, वुड्स डिस्पैच के कुछ महत्वपूर्ण अनुशंसाओं को काफ़ी समय तक कार्य कार्यान्वित नहीं किया गया और कुछ का कार्यान्वयन बेढंगे तरीके से किया गया। यहाँ पे होगा कार्यान्वित, यानी सही ढंग से उसका इम्प्लीमेंटेशन नहीं किया गया। क्वेश्चन नंबर टू, जन शिक्षा के प्र, के प्रसार की योजना साकार नहीं हो पाई। जन शिक्षा के प्रसार की योजना साकार नहीं हो पाई। यहाँ पे सरकार नहीं होगा, साकार होगा, साकार नहीं हो पाई। तीसरा, तीसरी कमी जो थी वो थी वर्नाकुलर हाई स्कूल स्थापित नहीं किए जा सके। चौथी कमी जो थी, इसमें सर्वाधिक साक्षरता में कोई विशेष योगदान नहीं दिया गया, यानी जो जो एजुकेशन था वो पूरे फैलाने की जो बात थी वो नहीं हो पाया। अब बात करते हैं वुड्स डिस्पैच के सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक की, जो कि है अनुदान सहायता। इसे इंग्लिश में हम कहते हैं ग्रांट इन एड सिस्टम। जैसे कि मैंने आप सभी को यहाँ पे बताया था ग्रांट इन एड सिस्टम के बारे में, ग्रांट इन एड सहायता अनुदान, जो एक वुड्स डिस्पैच की एक महत्वपूर्ण अनुशंसा थी। तो ऐसे ऐसे क्वेश्चंस आप सभी से लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में पूछे जा सकते हैं। तो देखते हैं इसके बारे में। वुड्स डिस्पैच ने भारत की बड़ी संख्या में लोगों को शिक्षित करने के लिए भारतीय शिक्षा प्रणाली में सहायता प्रणाली में अनुदान की मंजूरी की सिफारिश की थी। इसलिए सहायता प्रणाली में अनुदान उन स्कूलों और कॉलेजों को दिए गए सरकार अनुदान द्वारा अपनाया गया जो नीचे दिए गए शर्तों को संतुष्ट करते हैं। यानी एजुकेशन को बढ़ाने के लिए उन्होंने ग्रांट इन एड सिस्टम का प्रावधान लाया अपनी अनुशंसाओं के द्वारा, जिसमें स्कूलों को हेल्प किया जा रहा था और उन्हीं स्कूलों को हेल्प किया जा रहा था जो इन शर्तों को, को मानते थे और जो इस शर्तों को लेके सेटिस्फाइड थे, जो मंजूर थे। तो देखिए कौन से शर्त हैं। पहला, स्कूलों को धर्मनिरपेक्ष शिक्षा प्रदान करनी होगी।
धर्मनिरपेक्ष का मतलब होता है सेकुलर, यानी बिना जाति धर्म भेदभाव के, यानी सभी को बराबर शिक्षा। दूसरा, स्कूल प्रबंधन को स्कूल को अच्छी तरीके से चलाना होगा। स्कूलों को समय समय पर राज्य निरीक्षण से सहमत होना होगा ताकि विद्यालय द्वारा निर्धारित नियमों का पालन हो सके। चौथा नंबर, अनुदान के नियमों के अनुसार स्कूलों को छात्रों से फीस चार्ज करना होगा। तो जो स्कूल इन सभी शर्तों को मान रहे थे उन सभी को वुड्स वुड्स डिस्पैच के द्वारा grant in aid system provide किया जा रहा था, यानी अनुदान सहायता प्रोवाइड किया जा रहा था। तो ऐसे क्वेश्चन आप सभी से लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में पूछे जा सकते हैं, तो आप इसे अपने लैंग्वेज में डिस्क्राइब कर सकते हैं और ब्रीफली इसे लिख सकते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं अगले प्रश्न की, और काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, वर्ष अठारह सौ चौवन के वुड्स डिस्पैच को भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा क्यों कहा जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है और आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए, आप सब इन Magna Carta, Wood's dispatch, grant in aid system को पढ़ने के लिए आप सब एक बार NIOS की जो पीडीएफ material है आप जाके वहाँ पे इन सारे पीडीएफ material को पढ़ सकते हैं। उसके लिए आप सभी को इस ब्लू कलर की जो लिंक है इस पर क्लिक करना होगा। आप सबको पीडीएफ material पढ़ना है, उसके बाद ही आप जाके इस पीडीएफ को अच्छे से समझ पाएंगे। अदरवाइज आप चाहते हैं कि कम समय में आपकी अच्छी से तैयारी हो सके तो आप इन सारे क्वेश्चन को याद कर लें। मुझे उम्मीद है कि वुड्स डिस्पैच से अगर क्वेश्चन आया तो एक भी क्वेश्चन आपका एग्जाम में नहीं छूटेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन के आंसर को। वर्ष अठारह सौ चौवन के वुड्स डिस्पैच को भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा क्यों कहा जाता है? सर चार्ल्स वुड उस समय ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बोर्ड ऑफ कंट्रोल के अध्यक्ष थे। उन्होंने भारत की भावी शिक्षा के लिए एक विस्तृत योजना बनाई और भारत के तत्कालीन गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी को अठारह सौ चौवन में अपना सुझाव पत्र भेजा, जिसे वुड का घोषणा पत्र या वुड्स डिस्पैच कहा गया। इसे भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा इसलिए कहा जाता है क्योंकि यह पहला यह पहला इतना व्यवस्थित, संतुलित, विस्तृत व बहुआयामी शिक्षा प्रस्ताव था जिसने ब्रिटिश शासन की शिक्षा नीति को दिशा दी। इस डिस्पैच की प्रमुख सिफारिशें निम्नलिखित थीं। इसमें सरकार से कहा गया कि वह जनसाधारण की शिक्षा का उत्तरदायित्व स्वयं स्वयं करें। इसमें उच्च शिक्षा का माध्यम अंग्रेजी तथा स्कूल स्तर की शिक्षा का माध्यम देसी भाषाओं को बनाया जाने का सुझाव दिया गया। प्रत्येक प्रांत में एक लोक शिक्षा विभाग की स्थापना की जाए। गांव में देसी भाषाई पाठशालाओं पाठशालाएं स्थापित की जाए। उनसे ऊपर जिला स्तर पर आंग्ल देशी भाषाई हाई स्कूल तथा लंदन विश्वविद्यालय की तर्ज पर तीन प्रेसिडेंसी शहरों बम्बई, कलकत्ता और मद्रास में विश्वविद्यालय स्थापित किए जाएं। इसमें स्त्री शिक्षा तथा व्यावसायिक शिक्षा की आवश्यकता पर बल दिया तथा तकनीकी विद्यालयों एवं अध्यापक प्रशिक्षण संस्थाओं की स्थापना की सिफारिश की गई। इसमें इस बात पर बल दिया गया कि सरकारी शिक्षण संस्थानों में दी जाने वाली शिक्षा धर्मनिरपेक्ष हो।
शिक्षा क्षेत्र में निजी प्रयत्नों का प्रोत्साहित करने के लिए अनुदान सहायता ग्रांट इन एड की पद्धति चलाने की सिफारिश भी इसमें की गई। वुड्स डिस्पैच में दिए गए सुझावों को काफ़ी हद तक लागू किया गया। अठारह सौ चौवन में कोलकाता, बम्बई व मद्रास में विश्वविद्यालय खोले गए तथा कुछ समय बाद सभी प्रांतों में शिक्षा विभाग का गठन भी कर दिया गया। स्त्री शिक्षा के क्षेत्र में बेथून स्कूल की स्थापना भी एक सार्थक परिणाम रही। चार्ल्स वुड्स द्वारा अनुमोदित विधियों व आदर्श लगभग 50 वर्ष तक प्रभावित प्रभावी रहे। इस प्रकार वुड्स डिस्पैच भारत की भावी शिक्षा के विकास हेतु एक क्रांतिकारी दस्तावेज साबित हुआ। तो जैसे कि आप सब देख पा रहे हैं, ऐसे टाइप के क्वेश्चंस आप सभी से लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में पूछे जा सकते हैं, यानी बड़े प्रश्न वाले जो क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। और यहाँ पे जैसे कि आप सब देख पा रहे हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, यहाँ पे सात इंपॉर्टेंट जो कि अनुशंसाएं थी वो वुड्स डिस्पैच की यहाँ पे दी गई है, जो सिफारिशें थी। तो आपसे एग्जाम में ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकता है, वुड्स डिस्पैच की प्रमुख सिफारिशों के बारे में बताएं। तो आप सब इन सारे सिफारिशों के बारे में बता सकते हैं यहाँ पे। और आपसे क्वेश्चन अगर पूछे कि महिलाओं की शिक्षा किसने लाई थी देश में, तो वो थी वुड्स डिस्पैच, यानी जो वुड्स थे sir Charles Woods, Woods dispatch के जो चेयरपर्सन थे उनका नाम था सर चार्ल्स वुड्स। तो सर चार्ल्स वुड्स ने महिला की शिक्षा का प्रस्ताव भारत में रखा था और इसके लिए इन्होंने स्कूल भी खोले थे, जिस स्कूल का नाम यहाँ पे दिया हुआ है बेथून स्कूल। तो आप सब इस पूरे पीडीएफ को पढ़ सकते हैं और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर करिएगा और channel को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत इसे सब्सक्राइब करें। मैं आप सभी को बता दूं, आप सब अपने असाइनमेंट्स के आंसर यहाँ से देख सकते हैं। अगर आपको assignment नंबर 501 के आंसर को देखना है इंग्लिश और हिंदी में, तो आप सब इस ब्लू बटन पे बस क्लिक करेंगे, आपको डायरेक्टली डायरेक्ट किया जाएगा हमारे पीडीएफ material में। assignment नंबर 502 के आंसर्स को देखने के लिए इंग्लिश और हिंदी में यहाँ पे क्लिक करें और 503 के आंसर को देखने के लिए यहाँ पे क्लिक करें। हमारे channel के वीडियोस को लाइक शेयर ज़रूर करें, क्योंकि काफ़ी मेहनत लगता है वीडियो बनाने में, और आप लोग इसे शेयर ज़रूर करें ताकि जो हमारी मेहनत है, जो हमारा परिवार, जो आज अस्सी हज़ार सब्सक्राइबर्स आज हमने पूरे किए हैं और काफ़ी खुशी का दिन है आज हमारे लिए कि देखते देखते एक से दो महीने के अंदर हमारे साथ अस्सी हज़ार शिक्षक जुड़ चुके हैं और काफ़ी खुशी की बात है कि जो हमारा परिवार है ये अस्सी हज़ार शिक्षकों को इसने ऑक्यूपाई किया है और आगे हम उम्मीद करते हैं कि एक लाख शिक्षक हम जल्दी ही हमसे जुड़ेंगे और एजुकेशन की ये जो धारा और जो प्रवाह है ये आगे बढ़ते रहेगी। आप सभी हमारे channel पे असाइनमेंट्स के आंसर देख सकते हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हैं जितने भी swayam के सॉल्व प्लेलिस्ट है आप सभी हिंदी में देख सकते हैं। swayam के सारे प्रीवियस एमसीक्यू आप देख सकते हैं हमारे channel पे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज जो आपके फर्स्ट सेमेस्टर में पूछी जा सकती है वो आप इंग्लिश में और हिंदी दोनों में देख सकते हैं। और आपको कैसे असाइनमेंट्स को लिखना है, कौन से पेपर पे लिखना है, इससे रिलेटेड वीडियो आपके channel पे अपलोडेड है। और कैसे अपने swayam पे आप अपने प्रोग्रेस को चेक कर सकते हैं, इससे भी रिलेटेड वीडियो आपके channel पे अपलोडेड है। जैसे कि अभी आप देख पा रहे हैं ये हमारे सारे के सारे प्लेलिस्ट हैं। तो इन सारे प्लेलिस्ट को देखने के लिए आप सभी को बस यहाँ पे क्लिक करना होगा।
जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे सारे के सारे प्लेलिस्ट आपके ओपन हो जाएंगे। अब बात करते हैं हमारे कॉन्टैक्ट की, तो आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं हमारे जीमेल पे, जो कि है ask TEJ TUBE at the rate Gmail dot com. आप हमारे फेसबुक पेज पे जा सकते हैं, उस पे जाने के लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। आप हमारे टेलीग्राम के पेज, आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं जो आपकी है NIOS की D.EL.ED ऐप, काफ़ी इंपॉर्टेंट ऐप है। आप हमारे वेबसाइट पे जा सकते हैं, आप हमसे ट्विटर हैंडल पे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो जाएँ हमारे ऐप को डाउनलोड करें, काफ़ी अच्छी ऐप है, आप सभी NIOS के वेबसाइट से जुड़े रहेंगे। TEJ TUBE को सब्सक्राइब करें। डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन और शिक्षा और शिक्षकों से रिलेटेड न्यूज़ के लिए सबसे बेस्ट channel है आप सभी के लिए, तो जाएं इस channel को सब्सक्राइब करें। और आपकी जो पीडीएफ है वो बन रही है, आगे के जो भी भाग हैं वो हम जल्द से जल्द तैयार कर रहे हैं। देखिए पीडीएफ बनाने में काफ़ी समय लगता है, बट मेहनत है, करना पड़ेगा क्योंकि आप सभी के लिए करना है। आप सभी ने काफ़ी विश्वास दिखाया है, तो उम्मीद है कि कुछ दिनों में आप सभी के लिए एक बल्क material हम प्रोवाइड करेंगे, जिससे आप सभी के काफ़ी ज़्यादा जो भी कोर्स है, लेक्चर्स है, वो सारे के सारे क्लियर हो जाएंगे। तो जाएँ हमारे channel को सब्सक्राइब करें और बेल की आइकन को ज़रूर प्रेस करेंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, भारत माता की जय।